नमस्कार आप देख रहे हैं टाइम्स नियूज और मैं हूँ आपके साथ चबी आए नजर डालते हैं कुछ खास खबरों पर दिल्ली की कोचिंग संस्थान के बेस्मिंग में पानी भने से हुई तीन बच्चों की मौत के मामले में इंदोर में इस संबंध में सतरकता बढ़ती जा रही है जिसको संग्यान में लेकर जलापरशासन की द्वारा जाच करने की निर्दीश दिए गए हैं जिसके तहत नगर नगर निगम की अमले की द्वारा विवी निलाकों में कोचिंग संस्थानों की जाच करने के लिए पहुँचे हैं जहां वेस्मिंट में क्लासिस लगाने को लेकर उनसे पूछताच की गई जिसमें कई कोचिंग संस्थानों ने वेस्मिंट में संचालित होने वाली क्लासि तो वहीं जाच करके अधिकारियों की द्वरा बनाई जा रहे ही जाच रिपोर्ट को वर्ष्ट अधिकारियों को सुपा जाएगा जिसके आधार पर पुलिस प्रशासन, नगर निगम और जिला प्रशासन सरीत रूप से चर्चा कर इस संबंध में एक कारी यूजना बना कर पर कारवाही करेगा वहीं बेस्मेक में संचालित होने वाले गतिविदियों को लेकर इंदौर पुलिस कमिशनर राकिश कुमार गुपता का कहना है कि मुख्यमंत्री के निर्दीश पर कलेक्टर की द्वारा एक कमिर्टी का गठन किया जा रहा है जिसमें अपर कलेक्टर क साथ ही स्पी सतर के अधिकारियों को भी शामिल किया गया है जो इस तरह के संस्तानों पर जाकर सुक्षा ओडिट और बिजली ओडिट करने का काम करेंगे और जब तक वहां पर नियमों के अनुसार विवस्थाएं नहीं की जाती है तब तक वहां पर कोई भी गतिविदिय संचालेत नहीं करने दी जाएंगी गया है तो बेस्मेंट में पार्किंग यूज हो रहा है वहां पर किसी भी गार का गतिविदि नहीं पाया गया और वी रेजिनेंस में जो अभी में आया है तो इसमें इनका कहना है डारेक्टर साब का कि बिगत तीन दिनों से हमने यहां बंद कर रखा है तो उसकी अब पर नीचे रूम ख़ला है तो खारी रिक्ट पाया गया तो किस तरह की कारवाई की जाएगी क्लास तो बनी वी नीचे वह आयकत महोते द्वारा जैसे निर्देश दिया जाएगी उस परकार से कारवाई की जाएगी और कहां किस तरह के निरिशंड का आपको टागा है हॉस्पिटल्स और होटल्स हैं इनके बेस्मेंट में भी गतिविजियों की चेक करने के लिए बोला गया है गीतेश तेवारी बवन अतिकारी जोन करमांग ग्यारफ एक टीम मनाई है जिसमें की नगर निगम के इडिशनल कमिश्रर हमारे एडियम पुलिस के जो एक डीसीपी हैं और इसके अलावा फायर आफिसर और जो इलेक्रिकल सेफटी आफिसर हैं उनको हमने टीम में रखा है नगर निगम की तरफ से जो बेस्मेंट हैं जिनमें को इ पूरिके की चीजें चल नहीं है उनकी भी जानकारी इकटी करा ही जा रही है और इसके साथ साथ जो हमारा फायर सेफटी का भी एक अभयान चल दा था जिसमें जी प्लस थ्री से उपर की बिल्डिण्ग या कोचिंग संस्तान और अस्पताल थे वो बिल्डिंगे भी हम लो कोचिंग सेंटर के तलघर में पानी बरदाने कारण ये घटना क्रम हुआ इस घटना को लेते हुए राजेशासन ने इसे बना घंबीरता से लिया है और मामी मुक्रांती जी ने भी कल इसमें रदेज दिये हैं और हम लोगों ने भी इसमें घंबीरता से लेते हुए एक आइमर रहेंगे और मुक्री रूप से हम उनमें सुरक्षा ओडिट कैसे मुक्री सुरक्षा की जा सके एक बहुत मैकूल एलेक्सिटी ओडिट के कहीं कोई बिजली के खुले तार या ऐसी चीज़ें जो बरसात में बिजली पहलने के कारक बनते हैं उन दोनों ही चीजों को को विशेज गुप से ध्यान में रखें उसमें जब तक कि वो सुरक्षा विवस्ताय बुली नहीं होती उस अनुसार वैदानी कार रहें हैं करें